मेरे जीवन में कोविड के कारण दो तीन चेंजेस हो गए, जिसका मैं स्वामी जी को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि मैं रोज़ सुबह 25 मिनट पैदल चलता हूं और शाम को 25 मिनट पैदल चलता हूं। और संगीत और गायन सुनने के कारण मैं साथ में मोबाइल फ़ोन पर यूट्यूब पर कर अनेक अनेक बातें सुनता हूं और ऐसे ही करते करते मैं भगवत गीता भी सुनने लगा। तो पहली बार मुझे दसवीं अध्याय और उसका पूरा विवेचन शांति से सुनने का मौका इस समय मिला, तो एक मेरे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। दूसरी बात ये हुई कि मैं मीडिया के बारे में सैवी नहीं था, तो मैं ज़्यादातर ये social media पर एक्टिव नहीं था, जबकि प्रधानमंत्री जी हमें बहुत आग्रह करते थे, इसका महत्व बताते थे, पर हमें वो जम नहीं रहा था। इस समय मैंने ये वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा करीब साढ़े नौ सौ वीडियो कॉन्फ्रेंसेस की और करीब एक करोड़ बीस लाख ट्विटर पर मेरे सहयोगी बने। और आज यूट्यूब से मैं जो भाषण दिए मैंने उसका मुझे इनकम शुरू हो गया, जो मैंने कोविड के कार्य के लिए दे दिया, करीब चार लाख रुपए महीना मुझे मिलना शुरू हो गया। तो ये एक बात ध्यान में आई और इसके ऊपर एक किताब जो लिखी वो प्रकाशित होने के पहले ही दस हज़ार किताबें उसकी अंग्रेजी में है, वो पूरी ख़त्म हो गई। तो एक नया अनुभव आया। तो सबसे पहली बात तो यह है कि इस संकट का हमको मुकाबला करना है। एक छोटी सी बात है जो मेरे जीवन में मुझे याद है, मैं विद्यार्थी था, विद्यार्थी परिषद से भाजपा में आया था। 1980 का टाइम था, अटल जी भी चुनाव हार गए, पूरी परिस्थिति हमारी पार्टी की बहुत ख़राब थी। तब सभी लोग निराश थे और जनता पार्टी के बाद इतना बड़ा पराभव हो गया था, तो अब सब लोग कहते थे कि इस पार्टी को ना कोई फ्यूचर है, ना अटल जी आडवाणी को कोई फ्यूचर है, ये पार्टी खत्म हो गई, इसका कोई रिलीवेंस नहीं है, ऐसा पत्रकारों ने लिखना भी शुरू कर दिया था। तो उस समय मैं भी थोड़ा सा निराशा तो मन में आती थी कि तो लोग कहते थे तुम अच्छे हो पर ये पार्टी अच्छी नहीं है, इसमें तुम्हारा भविष्य अच्छा नहीं। तो मैंने कहा जो भी है पार्टी हमारी है, विचार हमारे हैं, हम इसी के साथ जाएंगे। तो उस समय मेरे एक मित्र ने, जो आईआईटी इंजीनियर है, अभी काफ़ी बड़े अमेरिका में है, उसने मुझे एक किताब दी थी और वो किताब रिचर्ड निक्सन जो हमारे अमेरिका के प्रेसिडेंट थे उनकी जीवनी पर थी। और उस जीवनी को उस समय वाटरगेट के कारण वो बहुत लोगों के नफरत का एक प्रतीक बने थे और उनको वॉशिंगटन में एक एरिया में जगह देने के लिए भी लोगों ने इनकार कर दिया था, इस प्रकार की उनकी प्रतिमा बनी थी। और उस परिस्थिति में उन्होंने वो किताब लिखी थी। उसमें एक सुंदर वाक्य था। वाक्य ये था कि the man is not finish when is defeated but he is finish when he quits. आदमी कभी युद्ध में हारने के बाद समाप्त नहीं होता, जब युद्धभूमि छोड़कर भाग जाता है तब वो समाप्त होता है। और उस।